Hi friends, welcome back to my channel यह मेरे पास iPhone 11 Pro Max और आपको भी आपको किसी भी फॉन में जुस्तो आया एप्स जो है लॉक कर सकते हैं, वो किस तरह के साथ कर सकते हैं चलिए जानते हैं इस वड़े में, तो सबसे पहले अगर आप मारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को कर लिए जो जो आपको एक नए वीडियो की अपडेट मिलती रहें तो मैरे जो है इसको iOS 17 लिगोपर अपडेट कर लिया है आपका फॉन किसी भी अपडेट पर रन कर रहा है वो दोस्तो माइन नहीं रखता आपको सिंपली ये हर एक फॉन में दोस्तो ये देखने को मिल जाएगा आपको किसी भी आईफॉन में ये लॉग कर सकते हो सिंपली आपको फर्स और फॉल आपको चले जाना है जिस application को भी lock करना है, अपनी face ID के साथ, यहां फिर आपको passcode के साथ, उसको जो है आपको select कर लेना है, जैसे कि मालो की मैं इस्टांगर आपको कर रहा हूँ, यहां फिर मैं कर रहा हूँ, दूस्तो, photos application को, तो simply मैं दो application मैंने जो है कर लिए select, done while section पर click कर दूँगा, and next while section पर click करकर, आपको simple new bank automation पर click करना है, and then आपको यहां पर add action के उपर click करकर, यहां पर search करना है, lock screen, आपको simply यहां पर search करना है, lock screen, आपको यहां पर option देखने को मिल जागी, जैसे कि मालो, मैं कोई सी भी application अगर application, open करता हूँ, जैसे मालो कि मैंने phone application open की, कोई सी भी गर मैं open कर रहा हूँ, camera application open की, तो मेरी पैसे जो है open हो दिया, लेकिन जब मैं इसको photos application को open करूँगा, तो मेरी पहले photos जो हो जाएंगी, लेकिन वो एक second के show होगी, बाद में दोस्तों यह face ID या फिर मेरा passcode enter करने को बोल नहीं करूँगा, तो यह मेरा दोस्तों नहीं open होगा, तो आप के साथ कोई सी भी application जो है, लोग कर सकते हो, चाए वो वारे settings से क्यों ना हो, कोई सी बगर application है, तो आप उसको लोग कर सकते हो, तो इस तरह के साथ जो है, आप लोग सकते हो, तो मिलते है नक शोड़ में, तो माश